studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, studyiq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। भारत और कनाडा के जो रिलेशंस हैं वो दिन पे दिन बिगड़ते जा रहे हैं और ये बिगड़ इसलिए रहे हैं क्योंकि कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने भारत के ऊपर अपनी संसद में, कैनेडियन पार्लियामेंट में एक बहुत बड़ा आरोप लगा दिया है, वो भी बिना किसी सबूत के। ये आरोप है कि एक कैनेडियन सिटीजन Hardeep Singh Nijjar की जो हत्या हुई है दो महीने पहले, वो भारत का उसमें इन्वॉल्वमेंट है। Hardeep Singh Nijjar कोई नॉर्मल साधारण व्यक्ति नहीं है, एक घोषित टेररिस्ट है। यहाँ पे Justin Trudeau, prime minister of Canada, इन्होंने जब ये चीज़ कही, इसके बाद में ये पूरा बवाल खड़ा हो रहा है कि भारत को आप बिना किसी सबूत के कितना इतना बड़ा उस पर आरोप कैसे लगा सकते हैं, दुनिया की इतनी बड़ी डेमोक्रेसी पे। तो आखिर ये Hardeep Singh Nijjar कौन है जिसकी वजह से इन दो देशों के बीच में खटास आ रही है, दो देशों के बीच में दूरियां बढ़ रही हैं, इतना मनमुटाव हो रहा है? कौन है Hardeep Singh Nijjar और क्या इसका पूरा इतिहास रहा है, साथ ही साथ में असलियत क्या है इस पूरी कहानी की, किसने Hardeep Singh Nijjar को मारा है, ये आज आपको बताने वाले हैं। हमेशा अपने एपिसोड्स में हम आपको बिना किसी लाग लपेट के, बिना किसी ड्रामे के जो चीज़ जैसे हुई होती है उसका पूरा टाइमलाइन वाइज आपको बता देते हैं कि इस तरह से क्या-क्या चीज़ें हुई थी, वो ही आज हम आपको बताने वाले हैं। शुरुआत करते हैं। Hardeep Singh Nijjar का जन्म होता है 1977 में भारत में पंजाब के अंदर, पंजाब के जलंधर में भरसिंहपुरा एक गांव है, भरसिंहपुरा में उसका जन्म होता है। 20 साल की उम्र थी। जब 20 साल का ये हुआ तो 20 साल की उम्र में इसने भारत से कनाडा जाने के लिए Hardeep Singh Nijjar ने क्या किया कि एक फेक पासपोर्ट बनवाया। ये फेक पासपोर्ट था रवि शर्मा के नाम का। रवि शर्मा के नाम का फेक पासपोर्ट था। 10 फरवरी 1997 का दिन था। 10 फरवरी 1997 को 20 साल का निज्जर कनाडा के लिए भारत से निकल जाता है। टोरंटो के पियर्सन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उतरता और वहां पे जाते ही इसने कनाडा पुलिस के सामने, वहां की अथॉरिटीज के सामने खुद को एक तरह से रेफ्यूजी की तरह दिखाया। खुद को रेफ्यूजी की तरह वहां पे दिखाता है, कहता है कि मुझे कनाडा में आप असाइलम दे दीजिए, मुझे यहाँ पे रहने के लिए पनाह दे दीजिए। क्योंकि वजह क्या बताई कि हमारे ऊपर पंजाब के अंदर जुल्म हो रहे हैं, हमें प्रताड़ित किया जा रहा है, मेरा भाई है जतिंदर सिंह, उसको जेल में बंद कर दिया गया, मेरे पिता को गिरफ्तार कर लिया गया, मुझे टॉर्चर किया गया, मैं अपने रिलेटिव्स के यहाँ उत्तर प्रदेश में जाके रहा, उसके बाद में वहाँ से मुझे पकड़ भी लिया गया, लेकिन मैं पंजाब पुलिस को पचास हज़ार रुपये की रिश्वत दी मैंने और मैं वहाँ से निकला हूँ। साथ ही उसने वहाँ पे कनाडा में जाके अपना एक मेडिकल सर्टिफिकेट दिखाया, एक रिपोर्ट दिखाई। उस रिपोर्ट में उसने बताया कि मुझे टॉर्चर इस तरह से किया गया कि मेरे गुप्तांगों पर इलेक्ट्रिक शॉक दिए गए। ये सब चीज़ें जब उसने कनाडा पुलिस को वहाँ पे जाते ही बताई तो वहाँ पे उन ऑफिसर्स ने जब इन रिपोर्ट्स को देखा, मेडिकल सर्टिफिकेट को देखा, तो ये सारी की सारी चीज़ें फर्जी थी। सर्टिफिकेट फर्जी निकला, रिपोर्ट्स फर्जी निकली और इसी के तहत ये जो एप्लीकेशन जो निज्जर की थी कि कनाडा में उसको रहने दिया जाए, इसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। करीबन ये ग्यारह दिन बीतते हैं यहाँ से और निज्जर ने एक बार फिर से अपनी एप्लीकेशन कनाडा कोर्ट के सामने और वहाँ की अथॉरिटीज़ के सामने डाल दी।
कोर्ट में अपील की, साथ ही साथ में अथॉरिटीज को एप्लीकेशन दी। और इस बार उसने क्या किया था इस एप्लीकेशन में कि उसने महज ये 11 दिन के बाद ही, 11 दिन के अंदर ही ब्रिटिश कोलंबिया की एक महिला से शादी कर ली थी और उस आधार पर इसने अपने रहने के लिए वहाँ पे उनसे परमिशन मांगी थी कनाडा में। जैसे ही कोर्ट ने ये चीज़ देखी तो कोर्ट ने भी और कैनेडियन अथॉरिटीज़ ने भी फिर से एक बार इस एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया इसकी, निज्जर की, ये कहते हुए कि ये मैरिज ऑफ कन्वीनियंस है, मतलब ये आपने अपनी आ, एक तरह से कहा जाए कि आपने ये एक योजना के तहत यहाँ पे शादी की है यहाँ पे रहने के लिए। एक बार फिर से इसकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाता है 1997 में। लेकिन अब इन सारे रिजेक्शंस के बाद में महज चार साल के अंदर 2001 में अचानक से निज्जर को कनाडा की सिटीजनशिप मिल जाती है। अब ये कैसे हुआ कि चार साल के अंदर निज्जर किन ऐसे लोगों से मिला जिनके इन्फ्लुएंस पे, जिनके दबाव पे कनाडा के अंदर उसको सिटीजनशिप मिल गई, और ये कैसे मिली उसको सिटीजनशिप, कनाडा सरकार के पास भी इसका कोई जवाब नहीं था। दोस्तों, अपने एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, आप लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हैं, आपका सपना है इस एग्जाम को क्रैक करना, आप चाहते हैं आईएएस बनना, यहाँ पे भारत का best affordable education platform study IQ आपके लिए लेकर आया एक programme P two I prelims to interviews programme का नाम है। यहाँ पर आपको प्रीलिम्स से लेकर के इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। आपको हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश तीनों भाषा में बैचेस मिल जाते हैं। मॉर्निंग बैच है, इवनिंग बैच है, अपनी सहूलियत के हिसाब से आप एक बैच चूज कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो आप इस बैच को चूज करेंगे तो यहाँ आपको एक कोड मिलेगा वीजे लाइव। इस कोड को लगाते ही ये जो कोर्स है, ये जो पूरा कोर्स है वो सत्तर हज़ार का जो कोर्स है वो आपको तीस हज़ार रुपये मिल जाता है, twenty nine thousand nine hundred ninety nine में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे। आपको इस कोड को लगाना है, आपको भारी डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। साथ ही साथ आप अपनी तैयारी को यहाँ पे बहुत ज़्यादा मजबूत बनाएंगे। ये वही कोर्स है, वही स्टडी मटेरियल है जो आपको आईएएस के बनने के लिए, आपकी इस तैयारी को मजबूत करने के लिए आपके कदम जो है उनको उस आपके लक्ष्य के पास में ले जाता है। जल्दी से जल्दी अपना कोर्स सेलेक्ट कीजिए, इस कोड को लगाइए, अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। धन्यवाद। तो अब आगे बढ़ते हैं अपने आज के इस एपिसोड में। शुरुआती दिनों में कनाडा में जब निज्जर यहाँ पर रहना शुरू करता है 2001 में उसको किस तरह सिटीजनशिप कनाडा की मिली थी, ये खुद में एक बड़ा सवाल है। यहाँ पे अब जब वो रहना शुरू करता है तो उसने शुरुआत में अपना प्लम्बिंग का बिजनेस वहाँ पे डाला, लेकिन धीरे धीरे करके ये जो प्रो खालिस्तानी ग्रुप्स थे उनके साथ में कनेक्ट हो जाता है, उनके साथ में काम करना शुरू कर देता है। और उन ग्रुप्स की मांग यही थी कि पंजाब को भारत से अलग कर दिया जाए। यहाँ पे अब निज्जर इनके साथ में काम करना शुरू करता है, लेकिन इस चीज इस बीच में उसके लाइफ में एक बड़ा टर्न आता है। ये बड़ा टर्न इस तरह आया था कि उसका मिलना हुआ जगतार सिंह तारा से। जगतार सिंह तारा कौन? पंजाब के मुख्यमंत्री बेअंत सिंह की जो हत्या हुई थी उसके आरोपी जगतार सिंह तारा से यहाँ पे उसका मिलना होता है निज्जर का। जगतार सिंह तारा जो था उसने बेअंत सिंह की जब हत्या की थी, सीएम बेअंत सिंह की 1995 में, तब 1995 में उस हत्या के बाद ही उनके असैसिनेशन के बाद ही जगतार सिंह तारा को पकड़ लिया गया था, अरेस्ट कर लिया गया था। लेकिन इसने, जगतार सिंह तारा ने 2004 में एक 104 फीट की लंबी सुरंग बनाई थी जेल में से और ये अपने दो आरोपियों के साथ में यहाँ से भाग गया था, फरार हो गया था। जगतार सिंह तारा यहाँ से सीधा पाकिस्तान पहुंचा था और पाकिस्तान पहुंचने के बाद में वहां पे इसने केटीएफ का जो अपना ग्रुप था, जो खालिस्तान टाइगर फोर्स जिसे कहते हैं, उसको बनाया, वहां से केटीएफ को चालू किया बनाना। यहाँ पे उस समय आईएसआई का पूरा पूरा सपोर्ट था केटीएफ को और जगतार सिंह तारा को। निज्जर जो था वो इस समय कनाडा में बेस था, कनाडा में अपना काम कर रहा था और प्रो खालिस्तानी ग्रुप्स के साथ में काम करना शुरू कर चुका था। इसकी मुलाकात लगातार अब पहली बार होती है यहाँ पे, होना शुरू हो जाती है जगतार सिंह तारा के साथ में, केटीएफ के चीफ के साथ में। पाकिस्तान कई बार निज्जर कनाडा से गया जगतार सिंह तारा से मिलने और वहां पे इसने बाकायदा ट्रेनिंग ली आईईडी बनाने की, आईईडी एक्सप्लोसिव डिवाइसेस बनाने की, हाई एंड गन्स को चलाने की, किस तरह से उसकी चलाया जाता है, उसकी ट्रेनिंग्स ली। ये सारी ट्रेनिंग लेने के बाद में इस समय आईएसआई का पूरा पूरा सपोर्ट इन लोगों को मिल रहा था। यहाँ पे ये प्रॉपरली यहाँ पे निज्जर कनाडा के अंदर अपना बेस बना चुका था। इसके पाकिस्तान में रिलेशंस थे, आईएसआई से कनेक्शंस थे, जगतार सिंह तारा के साथ में पूरी पूरी तरह से काम कर रहा था। कुछ साल यहाँ से बीतते, कुछ ही साल यहाँ से बीते और अक्टूबर 2007 आता है। अक्टूबर 2007 में ये जो इसने पूरी ट्रेनिंग सब ली हुई थी, ये शायद इसी का नतीजा था जो हुआ था। अक्टूबर 2007 में हुआ क्या कि लुधियाना में श्रृंगार थिएटर है, श्रृंगार मूवी थिएटर, उसमें एक शो के दौरान अचानक से शो के अंदर, हॉल के अंदर बॉम्ब ब्लास्ट होता है और उस बॉम्ब ब्लास्ट में करीबन छह लोगों की मौत हुई थी, तैंतालीस लोग, बयालीस लोग घायल हुए थे उसमें। ये जब बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, इस केस की जब इन्वेस्टिगेशन की गई तो पंजाब पुलिस और भारत की इंटेलिजेंस एजेंसीज के सामने पहली बार ये नाम आया था Hardeep Singh Nijjar. ये पहली बार उनके सामने नाम आया था कि किस तरह से ये एक खालिस्तानी एक टेररिस्ट है, एक तरह का खालिस्तानी आ, एक सेपरेटिस्ट है, जो कि उसका नाम आया है इस बॉम्ब ब्लास्ट के अंदर अक्टूबर 2007 में लुधियाना के अंदर जो श्रृंगार थिएटर में ब्लास्ट हुआ था। यहाँ से दो साल बीतते हैं, जुलाई 2009 में पटियाला के अंदर एक राष्ट्रीय सिख संगत के एक लीडर हुआ करते थे रुलदा सिंह, उनकी उनके घर के घर जाते ही उनके दो अज्ञात लोगों ने आके उनको गोली मारकर असैसिनेट कर दिया, उनकी हत्या कर दी। ये जो केस हुआ इसमें भी कनेक्शन जो था वो सामने आता है निज्जर का पुलिस के सामने। तो ये चीजें अब लगातार यहाँ से शुरू हो चुकी थी। ये यहाँ पे जगतार सिंह तारा के साथ में काम कर रहा था लगातार, कनाडा में अपना बेस बना चुका था और अच्छी खासी जो फंडिंग थी वो आईएसआई की तरफ से भी इन लोगों को मिलती है वहाँ पे एंटी इंडिया एक्टिविटीज करने के लिए। ये सारी चीजें वहाँ पे उस दौरान कर रहा था। 2014 आता है। 2014 में जब इसको अचानक से पता ये चलता है निज्जर को कि जगतार सिंह तारा जो है, जो अभी तक पाकिस्तान में था, उसको अब वहां से पाकिस्तान से अपना बेस शिफ्ट करके सिक्योरिटी रीजंस की वजह से थाईलैंड शिफ्ट करना है।
ये वही निज्जर था जिसने कनाडा से बैठकर जो पाकिस्तान से थाईलैंड शिफ्ट होना था जगतार सिंह तारा को, पूरी पूरी फंडिंग की थी, पूरी पूरी अच्छी खासी फंडिंग इस पूरी शिफ्टिंग में जगतार सिंह तारा की निज्जर ने की थी। यहाँ से जगतार सिंह तारा खैर अगले ही साल 2015 में उनको अरेस्ट भी कर लिया गया था यहाँ से, हाँ, थाईलैंड से ही। तो यहाँ से अब जो उनकी केटीएफ थी, खालिस्तान टाइगर फोर्स, इसको इसने निज्जर ने हेड करना शुरू कर दिया। अब ये खालिस्तान टाइगर फोर्स को हेड कर रहा था। इस समय तक एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ की इस तरह की बढ़ चुकी थी कि पंजाब पुलिस से लेकर हमारी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए, एनआईए के रिकॉर्ड्स में दर्जनों केस इसके ऊपर लग चुके थे। कनाडा, कैनेडियन अथॉरिटीज़ को भी हमने बहुत बार ये चीज़ें बताई हुई थी भारत ने, लेकिन इसके बावजूद वहाँ से कोई भी एक्शन नहीं लिया गया। 2016 आता है, दो साल बाद ही 2016 में इंटरपोल ने निज्जर के खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी कर दिया। रेड कॉर्नर नोटिस इसके ऊपर इश्यू हो जाता है। 2018 आता है, 2018 में निज्जर ने क्या किया कि एक गैंगस्टर हुआ करता था यहाँ का, आ, भारत के अंदर, अर्शदीप सिंह गिल। ये जो अर्शदीप दला जिसके नाम से ये जो अभी बहुत ज़्यादा सुर्खियों में भी है, अर्शदीप सिंह गिल ये जो था, इसके ऊपर यहाँ पे भारत के अंदर कई सारे चार्जेस थे। हाल ही में उसको टेररिस्ट भी घोषित किया गया है। अर्शदीप सिंह गिल ये जो था, ये भारत के अंदर जो ड्रग्स की क्रॉस बॉर्डर स्मगलिंग होती है वो करता था, टारगेट किलिंग करवाता था, एक्सटॉर्शन रैकेट चलाता था। ये यहाँ से भारत से भाग जाता है कनाडा, और कनाडा में जैसे ये पहुंचता है तो वहाँ पे निज्जर, क्योंकि जिस तरह से यहाँ से जो भी इस तरह के लोग भागते हैं वहाँ पे कनाडा, ये उनको वहाँ पे पनाह भी देता था। तो इसने गिल का पूरा रहने का बंदोबस्त वहाँ पे कराया और इसके बाद ये गिल के साथ में इसने उसके साथ में काम करना भी शुरू कर दिया निज्जर ने। ये लगातार वहाँ पे काम करना इसके साथ में शुरू करता है और ये बताया जाता है कि ये अपने राइवल्स को एलिमिनेट करने के लिए, मारने के लिए गिल का इस्तेमाल करता था, उसके गैंग का, जो उसका दाला जो गैंग है उसका इस्तेमाल करता था। तो यहाँ पे अब एक तरह से आप ये देखिए कि ये 2018 2019 आ चुका था। यहाँ पे पूरी तरह से इंडियन गवर्नमेंट लगातार कैनेडियन अथॉरिटीज़ को बता रही है, पहले से हमारी एजेंसीज बता रही है कि एक इस तरह से आपके यहाँ ये जो आरोपी है ये इस तरह की एक्टिविटीज़ में है, इनके ऊपर कंट्रोल करिए, लेकिन वहाँ से कोई भी कंट्रोल इन पर नहीं किया जाता है। 2019 में 2019 में निज्जर जो था वो एक ग्रुप के साथ कनेक्ट होता है, सिख्स फॉर जस्टिस। ये जो Sikh for justice SFJ group है, इसको गुरपतवंत सिंह पन्नू ने शुरू किया था यूएस से। ये यूएस बेस्ड है गुरु गुरपतवंत सिंह पन्नू और ये ग्रुप भी। तो ये यूएस से यहाँ पे इसके साथ में जुड़ता है निज्जर। एक कैंपेन शुरू करते हैं ये लोग, रेफरेंडम 2020, रेफरेंडम 2020। इसमें ये लोग खालिस्तान बनाने की जो मांग थी, ये पूरी दुनिया भर में खालिस्तान बनाने के लिए जो इनका एक उद्देश्य है उसका ये पूरा वहाँ पे प्रचार करते हैं, कैंपेन चलाते हैं, दुनिया भर में इसकी रैलीज की जाती हैं। और निज्जर खासतौर पर वैंकूवर जो है, वैंकूवर में मोस्टली उसकी सारी रैलीज होती थी कनाडा के अंदर, और वहाँ पे उसकी सारी एंटी इंडियन एक्टिविटीज़ वो थी जो लगातार वो चलती रही।
तो यहाँ पे अब निज्जर और पन्नू लगातार एंटी इंडिया एक्टिविटीज करना शुरू कर देते हैं। एसएफजे जो सिख्स फॉर जस्टिस है उसके साथ ये लोग लगातार उसमें काम करने लगते हैं इस तरह से। लेकिन यहाँ पे 2020 में जुलाई के अंदर भारत निज्जर को टेररिस्ट घोषित कर देता है। यूएपीए के तहत यहाँ पे उसको टेररिस्ट घोषित किया जाता है भारत के अंदर। साथ में दो महीने बाद ही सितंबर 2020 में उसकी जितनी प्रॉपर्टीज थी उनको एनआईए ने अटैच कर लिया। ये चीज़ यहाँ पे होती है। इसी के अगले साल जनवरी 2021 में, मतलब आप ये देखिए करीबन छह महीने बाद ही निज्जर ने जलंधर के अंदर पंजाब में कम्युनल हेट्रेड फैलाने के लिए और किस तरह से यहाँ पे शांति को भंग किया जाए, हिंदू और जो सिख्स हैं उनके बीच में, जो हमारे सिख भाई हैं उनके बीच में किस तरह से हेट्रेड पैदा की जाए, इसके लिए यहाँ पे एक अटैक करवाया जाता है एक हिंदू पंडित के ऊपर, एक हिंदू प्रीस्ट के ऊपर, कमलदीप सिंह शर्मा, उनके ऊपर यहाँ पे जलंधर के अंदर एक अटैक कराया जाता है। और रिपोर्ट सामने जब आई इन्वेस्टिगेशन में तो ये आई कि ये अटैक निज्जर ने, ये जो अर्शदीप सिंह गिल जिसको उसने पनाह भी दी थी कनाडा में, जो गैंगस्टर है, उसके साथ मिलकर कराया था। ये सारी चीज़ें लगातार चलती जाती हैं। कैनेडियन अथॉरिटीज़ को हमारी एनआईए, हमारी पुलिस, सब लोग इन्फॉर्म करते हैं, बताते हैं कि भारत के लिए ये मोस्ट वांटेड इस समय टेररिस्ट बन चुका है। भारत के मोस्ट वांटेड टेररिस्ट में उसका नाम आता था 2020 में जब उसको टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया था पन, आ, इसको निज्जर को, उसके सिर पे 10 लाख रुपए का इनाम भी दे दिया था, 10 लाख रुपए का इनाम कर दिया था, लेकिन कैनेडियन अथॉरिटीज़ ने इस समय तक कोई एक्शन नहीं लिया। और इसी के साथ में फिर अगला साल आता है 2023। अब ये साल आया, दिन था 18 जून 2023 का, फादर्स डे का दिन था। जो निज्जर था ये करीबन रात के आठ साढ़े आठ बजे के आसपास की बात है। 45 साल का निज्जर कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया में सरी के अंदर, जो सरी जो शहर है, तो सरी के अंदर ये गुरु नानक सिख गुरुद्वारे में वहां पे था और वहां से निकलने की तैयारी में था। ये वहां से निकलने की तैयारी में था, घर पे इसकी वाइफ और दो बेटे उसका वेट कर रहे थे। निकलते हुए इसने अपने बेटे को 21 साल के अपने लड़के को कॉल किया और निज्जर ने उससे पूछा कि घर में क्या बनाए। उसने बताया कि पिज़्ज़ा बनाए और आपकी जो फेवरेट डेजर्ट है सेवैया वो बनी हुई है। उसने बोला कि मैं घर पे आ रहा हूँ बस। यहाँ से जब ये निकल रहा था तो उसके साथ में इसका एक साथी भी था निज्जर के साथ में, गुरमीत सिंह तूर। ये दोनों साथ में बाहर आ रहे थे। गुरमीत सिंह तूर और निज्जर अपनी अपनी गाड़ियों की तरफ बढ़ते हैं और थोड़ी ही देर बाद, करीब बताया जाता है कि दो मिनट बाद ही गुरमीत सिंह तूर को अचानक से गोलियों की आवाज़ सुनाई देती है। लगातार गोलियां चल रही थी, इस तरह की उसको अचानक से आवाज़ सुनाई दी और जैसे ही वो निज्जर की कार के पास में पहुंचा है भाग के, जहां पे उसकी कार पार्क थी, गुरमीत सिंह तूर ने यह देखा कि ड्राइवर सीट पर जो विंडो थी वो पूरी तरह से चकनाचूर हो चुकी थी, टूट टूट चुकी थी। गेट जो था ड्राइविंग सीट वाला, जो मेन सामने वाला गेट था, उसके ऊपर गोलियां बुरी तरह से धसी हुई थी और जो निज्जर था वो दूसरी तरफ जो ड्राइविंग सीट के पास वाली सीट होती है उस पर पड़ा हुआ था। उसके सिर में गोली लगी थी, कंधे पर गोली लगी थी और उसके छाती पर, चेस्ट पर गोली लगी हुई थी। एक तरह से ये देखा जाए कि उसको बहुत बुरी तरह से ब्लीडिंग हो रही थी और ये वहाँ का सीन था।
साथ ही साथ में यहाँ पे ये भी देखा गया कि मौके पर ही यहाँ पे निज्जर की मौत भी हो चुकी थी। गुरमीत सिंह तूर और बाकी लोगों ने दो लोगों को भागते हुए देखा जिनके मुंह पे कपड़ा बंधा हुआ था, हाथों में हथियार थे। इन लोगों के ये लोग पीछे भी भागे, लेकिन कुछ ही दूर खड़ी हुई टोयोटा कैमरी गाड़ी में, वो जो पहले से वहां पे खड़ी हुई थी गाड़ी, ये दोनों के दोनों भाग के उसमें पहुंचते हैं और वहां से ये लोग भाग जाते हैं। इस तरह से यहाँ पे निज्जर को अचानक से दो ऐसे लोग आए जिन्होंने आके मार दिया और वो वहां से भाग गए। अब जैसे ही यहाँ पे निज्जर की मौत होती है, उसके घर वालों ने खालिस्तानी जो ग्रुप से जिनके साथ में निज्जर पहले से जुड़ा हुआ था और साथ ही साथ में ये जो सिख फॉर जस्टिस का पन्नू था, पन्नू ने ये सब चीज़ें कहना शुरू कर दी। यहाँ से एक एंटी इंडिया सेंटिमेंट बनाना शुरू कर दिया इन लोगों ने कि ये जो काम है, ये जो किलिंग है, वो भारत ने करवाई है, भारत की खुफिया एजेंसी RAW ने कराई है। ये सब चीज़ें यहाँ से इन लोगों ने करना शुरू कर दी कनाडा के अंदर और इसी के साथ में यही सब चीज़ें वहाँ पे पुलिस फोर्स को भी बताई गई इन लोगों के द्वारा। लेकिन असल में अब ये हत्या हुई क्यों थी, आप ये जानिए। हुआ क्या था कि एक साल पहले एग्जैक्ट निज्जर को निज्जर को मारा गया है जून 2023 में और एग्जैक्ट एक साल पहले 14 जुलाई 2022 एक और बड़े खालिस्तानी लीडर की, एक और बड़े खालिस्तानी लीडर की जिनका बहुत ज़्यादा वहाँ पे नाम था कनाडा के अंदर, सेम उसी शहर में, सरी में, उसी ब्रिटिश कोलंबिया में, उसी कनाडा में, वहाँ पे एक और ऐसे लीडर रिपुदमन सिंह मलिक की सेम इसी तरह से मौत हुई थी, सेम इसी तरह से उन्हें मारा गया था जिस तरह से निज्जर की हत्या की गई थी। हुआ ये था, अब ये रिपुदमन सिंह मलिक हैं कौन, ये आपको बता दिया जाए। दरअसल जून 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ, आप सभी को पता है। ऑपरेशन ब्लू स्टार का रिवेंज लेते हुए एक साल बाद एग्जैक्ट उसी महीने में जून के 1985 में, सिर्फ एक साल के बाद ही कुछ खालिस्तानी टेररिस्ट ने क्या किया था कि एक सूटकेस के अंदर बॉम्ब रखा और ये बॉम्ब रखा जाता है एक फ्लाइट के अंदर। एयर इंडिया की वो फ्लाइट थी, एयर इंडिया की फ्लाइट 182, एयर इंडिया की 182 के अंदर ये बॉम्ब रख दिया जाता है जो कि कनाडा से दिल्ली तक का ट्रेवल करती थी। इस बॉम्ब के फटने से उस पूरी फ्लाइट में ब्लास्ट हुआ और करीबन 329 लोगों की इसमें मौत हुई थी, तीन सौ उनतीस लोगों की इसमें मौत हुई थी इस ब्लास्ट में। इस ब्लास्ट में आरोपी बनाया गया था रिपुदमन सिंह मलिक को, यही खालिस्तानी लीडर को। यहाँ पे इनको इसमें आरोपी बनाया गया था। पहले कहा जा रहा था इसमें कि ये जो ब्लास्ट हुआ है इस फ्लाइट का, ये इंजन फेलियर की वजह से हुआ है, लेकिन इसके बाद में कैनेडियन अथॉरिटीज़ ने और साथ ही साथ में इस केस की इन्वेस्टिगेशन में 1985 एयर इंडिया 182 फ्लाइट की जो इन्वेस्टिगेशन हुई थी उसमें जो भारत की तरफ से कृपाल कमीशन बना था, कृपाल कमीशन ने भी ये बताया था और ये माना था कि ये फ्लाइट के अंदर बॉम्ब ब्लास्ट किया गया है और इसके अंदर रिपुदमन सिंह मलिक को यहाँ पे उनको आरोपी बनाया गया था। लेकिन 2005 में रिपुदमन सिंह मलिक को उनके साथी के साथ में जो एक और आरोपी था उसके साथ में यहाँ पे छोड़ दिया जाता है, एक्विट कर दिया जाता है।
इसके बाद वो रिपुदमन सिंह मलिक जो थे वो ब्रिटिश कोलंबिया में ही, कनाडा के अंदर, वहाँ सरी के अंदर रहना शुरू करते हैं, अपना एक पूरा कारोबार फैलाते हैं, एक ग्रुप बनाते हैं। सोलह हज़ार मेंबर्स हैं जिस ग्रुप के, करीबन खालसा क्रेडिट यूनियन ये ग्रुप बना, वहाँ पे इसके इसके प्रेसिडेंट बने। सतनाम एजुकेशन सोसाइटी की शुरुआत की, खालसा स्कूल्स चलाए, इसमें लगे थे वहाँ पे। ये वो खालिस्तानी लीडर थे कि जिनको मलिक जो थे, जिन्हें इंडिया ने ब्लैक लिस्ट में डाल रखा था एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ करने की वजह से। वो खालिस्तानी लीडर्स जिनका जिनको ब्लैक लिस्ट में डाला गया था, उसमें रिपुदमन सिंह मलिक का भी नाम था। खालिस्तान के ये जो कनाडा के अंदर ये जो खालिस्तानी ग्रुप्स हैं, इनके बीच में वर्चस्व की लड़ाई बहुत समय से चली आ रही है। ये लगातार ये जो ग्रुप्स हैं आपस में लड़ते हैं, इनका गैंग वॉर होता है, इनके मर्डर्स भी होते हैं। ये लड़ाई लगातार चलती है और ये किस लिए होती है, इसमें इमिग्रेशन बिजनेस एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। जो लोग पंजाब से जाते हैं उनका वहाँ पे देखने के लिए इमिग्रेशन बिजनेस जो ये लोग चलाते हैं, उसमें साथ ही साथ में जो गैंगस्टर्स भाग के जाते हैं वहाँ पे उनको सपोर्ट करने के लिए, वहाँ पे उनको पनाह देने के लिए कौन से ग्रुप में कौन आके आ, अपना दाखिला ले रहा है, कौन किसको ज्वाइन कर रहा है, इस चीज़ का बड़ा है वहाँ पे बहुत ही बड़ा इनका जो ग्रुप सच चलते हैं उनके बीच में लड़ाई चलती है। साथ ही साथ में सबसे बड़ी लड़ाई चलती है फंडिंग की। जो फंडिंग एंटी इंडिया फंडिंग जो कनाडा के अंदर इन लोगों को होती है, जैसे आपको पता है कि जगतार सिंह तारा को आईएसआई की तरफ से पूरा सपोर्ट मिल रहा था केटीएफ, खालिस्तान टाइगर फोर्स के लिए, केटीएफ के लिए। सेम इसी तरह से ये जो फंडिंग है इसकी बहुत बड़ी लड़ाई कनाडा में इन खालिस्तानी ग्रुप्स के अंदर भी चलती है लगातार। तो ये सब चीज़ें वहाँ पे चलती हैं लगातार। अब हुआ क्या कि मलिक का ये जो नाम था ये भारत की ब्लैक लिस्ट में डला हुआ था। इस समय ये लगातार मलिक भी कनाडा में था, सेम उसी शहर में, वहाँ पे निज्जर भी अपना लगातार ये जो उसने एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ की हैं वो भी कर रहा था। लेकिन साल 2019 आता है और 2019 सितंबर में हुआ क्या कि अचानक से आप एक तरह से ये कहें कि रिपुदमन सिंह मलिक का हृदय परिवर्तन हुआ। उन्होंने ये जो बताया था वो इस तरह की चीज़ थी कि ये जो खालिस्तानी एक्टिविटीज़ की चलते जो एक खून खराबा लगातार ये जो बहुत लंबे समय से चला आ रहा है, इससे उनका मन अब थक चुका है और ये अब उनका हृदय परिवर्तन एक तरह से हुआ है। हुआ क्या था इस साल में 2019 में सितंबर के महीने में कि भारत सरकार ने जो 312 ऐसे लोग थे खालिस्तानी जिन्होंने एंटी इंडिया एक्टिविटीज़ की वजह से जिनको वीज़ा नहीं मिल पा रहा था और जिनको ब्लैक लिस्ट में डाला गया था, इन 312 लोगों के नाम से ब्लैक लिस्ट से इनको हटा दिया। इन 312 लोगों में रिपुदमन सिंह मलिक का भी नाम था। 25 साल बाद करीबन सितंबर हाँ दो हज़ार बाईस, हाँ, दो हज़ार उन्नीस में जब ये नाम हटे हैं, 25 साल बाद करीबन यहाँ पे मलिक भारत आते हैं। भारत आने के बाद वो आंध्र प्रदेश में गए, पंजाब गए, दिल्ली गए, महाराष्ट्र गए और यहाँ पे कई सारे इन्होंने धार्मिक स्थानों पे भी गए। तो यहाँ पे जाने के बाद में इन्होंने जाते जाते यहाँ पे पीएम मोदी की बहुत ज़्यादा तारीफ भी की थी।
तारीफ करते हुए उन्होंने ये कहा था कि आप जिस तरह से आपकी गवर्नमेंट जो काम कर रही है सिख कम्युनिटी के लिए वो काबिल तारीफ़ है। लेकिन ये सब चीज़ें कनाडा में बैठे उस टाइम पे 2019 में जब कनाडा के अंदर अर्शदीप सिंह गिल जैसे गैंगस्टर को निज्जर उसके साथ में मिल गया था, साथ ही साथ में पन्नू के साथ में सिख्स फॉर जस्टिस के लिए काम करने लगा था, तो यहाँ पे इन लोगों को जो खालिस्तान बनाने की मांग कर रहे थे लगातार वहाँ पे, इन लोगों को मलिक का ये जो रवैया था, जो उसने भारत आके मोदी की तारीफ़ की, बीजेपी गवर्नमेंट की तारीफ़ की, साथ ही साथ में पंजाब इलेक्शंस उस समय होने वाले थे 2022 में, साल 2022 में, उस समय पे पंजाब इलेक्शन के पहले रिपुदमन सिंह मलिक ने एक खत भी, लेटर भी लिखा था भारत में पीएम मोदी को, और साथ ही एक सेपरेट मैसेज भी लिखा हुआ था। उसमें ये बताया था जो हमने आपको बताया कि नापाक आपके खिलाफ अभियान यहाँ पे चलाया जा रहा है। मलिक को कनाडा जाके ये पता चल चुका था उस समय तक, जब ये यहाँ से 2019 से कनाडा गया था, कि ये जो उनका अचानक से हृदय परिवर्तन हुआ है ये उनके लिए खतरा साबित हो सकता है। और ये कई बार वो कह भी चुके थे, ये उन्होंने अपने खास लोगों को बताया भी था कि ये जो हृदय परिवर्तन है ये कुछ लोगों को यहाँ पे अच्छा नहीं लगेगा और इससे उनकी जान को भी खतरा हो सकता है। और हुआ ऐसा ही, ये जो निज्जर साथ में हाँ, ये जो अर्शदीप सिंह गिल के गैंगस्टर के साथ में काम कर रहा था, साथ में पन्नू उसके काम कर रहा था, यहाँ पे 2022 में निज्जर ने एक पब्लिकली एक ऐलान किया था, और वो भी रिपुदमन सिंह मलिक के खिलाफ। निज्जर ने ये कहा था कि ये जो मलिक है ये एक गद्दार है और इसे सबक सिखाया जाएगा। यहाँ पे जब निज्जर ने बयान दिया था, पब्लिकली ये स्टेटमेंट दिया था एक रैली के अंदर, इसके कुछ ही महीनों बाद जुलाई में 14 जुलाई 2022 को मलिक जब सुबह सुबह अपनी कार की तरफ सरी में ही, उसी शहर में जहाँ पे निज्जर रहता था, वहाँ पे जब ये जा रहे थे तो इनकी गोली मारकर 3-4 लोगों ने आके वहाँ पे इनकी कार में इनको बैठते ही गोलियों से भून दिया, छलनी कर दिया और इनकी वहाँ पे मौके पे ही मौत हो जाती है। यहाँ पे एक बहुत बड़ा पॉइंट एक और नोट करने वाला है कि मलिक और निज्जर के बीच में एक बहुत बड़ा एक विवाद चल रहा था काफ़ी समय से, और ये जब से पन्नू उनके साथ में, निज्जर के साथ में आ गया था, उसके बाद ये विवाद और तूल पकड़ने लगा था, बड़ा होने लगा था। ये विवाद था एक प्रिंटिंग प्रेस को लेकर। यहाँ से साफ था क्योंकि जितने भी लोग थे उनके सपोर्टर्स मलिक के, रिपुदमन सिंह मलिक के, वो भी एक क्योंकि बहुत बड़े लीडर थे, एक तरह से बड़े बिजनेसमैन बन चुके थे उस समय तक कनाडा के अंदर, उनके सारे सपोर्टर्स ने ये बात कही थी कि ये यहाँ पे निज्जर का ही काम है, ये उस पर डायरेक्ट इन्होंने आरोप लगाया था। साथ ही साथ वो बहुत ज़्यादा गुस्से में भी थे। यहाँ से सीधा ये सवाल आ जाता है सामने कि क्या ये किस तरह से इस चीज़ को आप देख सकते हैं कि निज्जर ने नहीं किया। ये चीज़ साफ थी यहाँ से कि निज्जर का किया हुआ काम था। और इसके ठीक एक साल बाद, ठीक एक साल बाद एग्जैक्ट यही एक तरह से देखा जाए तो जून का महीना था, और यहाँ पे जुलाई में रिपुदमन सिंह मलिक का हुआ था और जून का महीना था, ठीक एक साल बाद सेम इसी तरह से निज्जर की हत्या कर दी जाती है।
ये एक इंटर गैंग राइवलरी का नतीजा था, जो इंटर गैंग राइवलरी कनाडा के अंदर लगातार चलती है, इन ग्रुप्स के अंदर, खालिस्तानी ग्रुप्स के अंदर भी जो पॉलिटिक्स चलती है, ये उसका नतीजा था कि ये दो लीडर्स, इन दोनों की डेथ होती है, यहाँ पे उनकी मौत होती है, जिसे ये पूरी राइवलरी है, एक इंटर गैंग राइवलरी, जिसको कनाडा के प्राइम मिनिस्टर, जो कनाडा के प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो, वो कैनेडियन पार्लियामेंट में एक अपनी जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उनकी CSIS, उसकी एक रिपोर्ट के आधार पे, उसकी एक मिसगाइडेड रिपोर्ट के आधार पे भारत के ऊपर इसके एलिगेशंस लगा रहे हैं कि ये भारत का काम है। खालिस्तानी, जबकि असल चीज़ ये है कि खालिस्तानी मूवमेंट्स, कनाडा के अंदर Gang Wars, गैंग्स इतने ज़्यादा दिन पे दिन बढ़ते जा रहे हैं और इतने ज़्यादा इनमें लगातार राइवलरी होती है, गैंग वॉर होती है और मौतें होती हैं। ये किसी से छुपा नहीं हुआ। इसका सबसे बड़ा उदाहरण, सबसे बड़ा एग्जाम्पल आप अगर देखें तो सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपको अभी तीन दिन पहले यहाँ पे मिला है। सुखदूल सिंह सुक्खा जिसे कहते हैं, सुखदूल सिंह 2017 में फर्जी पासपोर्ट बना के भारत से भागा था, एक गैंगस्टर था, साथ उस पर यहाँ पे आरोप चल रहे थे पहले से भारत में। यहाँ से भागा, भारत से कनाडा गया, कनाडा जाके अर्शदीप सिंह गिल, वो जो गैंगस्टर जिसके साथ में निज्जर काम करता था, उसके ग्रुप में आ गया और वहाँ पे जाके उसके साथ काम करता था। और करीबन अभी 20 सितंबर की आप बात देखिए, तीन दिन पहले ही 20 सितंबर की रात को हुआ क्या कि विनीपेग में कनाडा के 16 से 17 गोलियां उसको लगी हैं, 16 से 17 गोलियां मारी हैं गैंग वॉर के अंदर। सुखदूल सिंह सुक्खा गैंग वॉर के अंदर एक और आदमी जो मारा गया। तो ये वहां पे लगातार में चल रहा है। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग देखा जाए कि प्रधानमंत्री ट्रूडो ने इस तरह का बयान जो दिया है वो किस तरह से हड़बड़ाहट में दिया है। ये बताया जा रहा है कि कनाडा के अंदर एंटी इनकम्बेंसी है ट्रूडो के खिलाफ, और अगर आज इलेक्शन हो जाए तो वो आज चुनाव हार जाएंगे। इसकी वजह से वो कोई ना कोई बेतुकी बातें और उलझलूल चीज़ें कर रहे हैं वहाँ पे। साथ ही साथ में आप एक चीज़ ये देखिए कि एक बहुत देखने लायक बात है, एक टेररिस्ट जिसको टेररिस्ट डिक्लेयर कर चुकी है भारत, ठीक है, जिसको इंटरपोल ने रेड कॉर्नर नोटिस जिसके खिलाफ जारी कर दिया है, भारत की वांटेड लिस्ट में वो बंदा है, उसके साथ में दर्जनों एंटी इंडियन एक्टिविटीज के उसके केसेस उस पर दर्ज हैं, आईएसआई के साथ में उसके लिंक्स हैं, कनाडा की उसको सिटीजनशिप कैसे मिली, ये एक बड़ा सवाल है। ऐसे एक इंसान को अपनी पार्लियामेंट में खड़े होके प्रधानमंत्री ट्रूडो उसको अपना सिटीजन मान रहे हैं, ये खुद में एक बहुत देखने लायक चीज़ है कि ये किस तरह की हरकत है और किस तरह का ये एक रवैया है उनका, जिसको जो ब्लैक लिस्ट में है, एक ऐसे ब्लैक लिस्ट किए गए टेररिस्ट को वो अपना सिटीजन वहां पे मान रहे हैं ट्रूडो। ये खुद में एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा करता है कि आखिर कनाडा के अंदर हो क्या रहा है और कनाडा के अंदर ये जो खालिस्तानी सेपरेटिस्ट हैं और ट्रूडो हैं, ये लोग काम किस तरह से कर रहे हैं।
तो दोस्तों ये था आज का हमारा एपिसोड जिसमें हमने आपको बता दिया है कि आखिर ये Hardeep Singh Nijjar जिसकी वजह से भारत और कनाडा के जो रिलेशन है, जो रिश्ते हैं, वो लगातार बिगड़ते जा रहे हैं, ये आखिर था कौन, इसका इतिहास क्या था, अंत किस तरह से हुआ और अंत क्यों हुआ, क्या इंटर गैंग राइवलरी कनाडा के अंदर चलती है लगातार, किस तरह से Gang Wars होते हैं और आपस में खालिस्तानी ग्रुप्स के अंदर ही किस तरह से पॉलिटिक्स चलती है, और एक वर्चस्व की लड़ाई है वहाँ पे जिसकी वजह से ये सब चीज़ें हुई हैं, जिसका एक इल्ज़ाम लगाया गया भारत के ऊपर कनाडा की संसद के अंदर वहाँ के प्रधानमंत्री के द्वारा। तो ये सब चीज़ें आपको बता दी हैं, उम्मीद है आपको एपिसोड पसंद आया होगा। आगे और भी ऐसे टॉपिक्स आपके लेकर आते रहेंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बाकी हमारे एपिसोड्स के भी playlist के लिंक मिल जाएंगे, वहाँ पे जाके आप सारे एपिसोड देख सकते हैं। और साथ ही साथ में आपको हमेशा पूरी रिसर्च के साथ में इस वीडियो का भी ये जो सोर्सेज हैं, ये जो रिसर्च हमने की है, इसके सारे आपको लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो यहाँ पे आपके आप यहाँ पे जाके आप वो भी देख सकते हैं। मिलते हैं अब अगले एपिसोड में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।